हेलो दोस्तों, gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आइसक्रीम। मात्र तीन चीज़ों से बनाएंगे दोस्तों और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही कम टाइम में, मात्र तीन से चार मिनट में दोस्तों ये बनकर तैयार हो जाएगी और बिल्कुल एकदम बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनेगी, एकदम क्रीमी आइसक्रीम बनेगी, बिल्कुल एकदम क्रीम जैसी खाने में जैसे हम क्रीम खा रहे हैं, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों। और इसमें मावा का भी टेस्ट आता है। तो चलिए फुल रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक पैन, इसमें हम डाल लेंगे 3 tablespoon corn flour. दोस्तों ये मैंने, मैंने जो है 1 टेबल स्पून का नाप लिया है। अब हम 4 टेबल स्पून इसमें शुगर डाल देंगे और 2 कप हम डाल देंगे इसमें भर भर के दूध। तो अगर हम दूध को वैसे नापेंगे तो ये 500 एम एल दूध है, 500 एम एल। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, बढ़िया से घोल देंगे। जो कॉर्नफ्लावर होता है ना, मतलब कॉर्न स्टार्च, वो नीचे तले में बहुत जल्दी चिपक जाता है, तो उसको बढ़िया से अच्छे से घोल दे। उसके बाद गैस चालू करके इसको धीमी आंच पर बहुत ही बढ़िया से पका लें। इसको बढ़िया से कंटिन्यू चलाते हुए दोस्तों हमें इसको बहुत अच्छे से, जब इसमें से बॉयल आ जाएगा, मतलब एक, एक से दो तीन उबाल आ जाएंगे तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और ये जैसे जैसे गर्म होता रहेगा ना, वैसे वैसे ये गाढ़ा होता रहेगा। कॉर्नफ्लावर जो होता है ना, बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगता है। और ये देखिए अभी उबाल नहीं आया है, लेकिन ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। और चलिए इसमें से बहुत अच्छा हम एक उबाल, एक से दो उबाल ले लेते हैं। बढ़िया से जब उबाल आ जाएगा ना तो ये पक भी जाएगा और इसका टेक्सचर भी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो दोस्तों आपको दूध जो है उबला हुआ लेना है, कच्चा दूध बिल्कुल नहीं लेना है इस रेसिपी के लिए। पहले दूध को उबाल ले, उसके बाद ही लें। तो ये देखिए कितना बढ़िया से इसमें से उबाल आ चुका है। आंच को बिल्कुल धीमा ही रखें, बिल्कुल मध्यम आंच पे इसको पकाना है। तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद इसको हम नीचे उतार लेंगे और इसको हम ठंडा करेंगे। तो आप जल्दी है तो आप इसको चलाते हुए ठंडा कर लीजिए, नहीं तो आप इसको ढक के जो है ठंडा करें। तो मैं इस पे जो है एक इस तरह की प्लेट रख दूंगी स्टीमर वाली, और ये, इस मतलब ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। अब हम इसको देख लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों गाढ़ा होने के बाद मतलब ठंडा भी हो गया, साथ में ये देखिए कितना ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें हम 4 tablespoon milk powder डाल देंगे। milk powder से दोस्तों इसका टेस्ट ना एकदम मावे जैसा लगेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसको बढ़िया से अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। चलिए इसको बढ़िया से अच्छे से पहले मिक्स कर देते हैं, इसमें किसी तरह की भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इसको एक मिक्सर जार में भरकर इसको बढ़िया से पीस लेंगे। इसका हमें स्मूथ सा बैटर बना लेना है। तो चलिए इसको पल्स मोड पे 2-3 बार इस तरह से मतलब पीसेंगे। तो ये देखिए अभी ये पतला हो गया है। तो हम इसको क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम बाउल में डाल देंगे। और हमने यहाँ पर 2 बाउल लिए हैं और नाप के डालेंगे, एकदम दोनों बाउल में हम बराबर से डालेंगे। तो यहाँ पर मैं कप की सहायता से इसको बराबर बराबर कर रही हूँ। तो चलिए दोनों हम एकदम बिल्कुल बराबर से बैटर को कर लेते हैं।
ये देखिए, थोड़ा इसमें डाल देंगे, थोड़ा इसमें, तो बराबर हो चुका है। अब हम इसमें फ्लेवर ऐड करेंगे। तो मैंने एक में डाला है वनीला एसेंस और ये दूसरे में हम डालेंगे स्ट्रॉबेरी एसेंस। चलिए इसमें भी हम डाल देंगे चार से पाँच ड्रॉप्स। इसमें भी मैंने पाँच से छः ड्रॉप्स डाले और इसमें भी पाँच से छः ड्रॉप्स अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जो स्ट्रॉबेरी वाला है इसमें मैं फूड कलर ऐड करूँगी ताकि हमारी जो आइसक्रीम है बिल्कुल स्ट्रॉबेरी जैसी दिखे। तो मैंने यहाँ पर रेड फूड कलर लिया है, मतलब इसमें डाला है और मैंने थ्री ड्रॉप्स डाला था। जेल फूड कलर है तो बहुत प्यारा सा कलर आ चुका है। और अब हम इसको बढ़िया से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए बहुत बढ़िया से मिक्स हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, दोनों बैटर को हम एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो चलिए इनको हम रख देते हैं फ्रिज में। और ये देखिए फ्रिज में मैंने एक घंटे तक रख दिया था और ये देखिए गाढ़े हो चुके हैं, मतलब दोनों बैटर बहुत बढ़िया से गाढ़ा हो चुका है। अब हमें जिस मोल्ड में हमें इसको सेट करना है, ये देखिए बिल्कुल आप लोग ध्यान से देखें, इस तरह से दोनों बैटर को मतलब साइड से ही गिराना है, बीच से नहीं गिराना है, एकदम साइड से गिराना है। तो ये बढ़िया से बराबर से आ जाएँगे। और एकदम मतलब दोनों बैटर को एकदम मतलब बराबर से डालना है, ऐसा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं करना है कि एक ज़्यादा गिरे एक कम गिरे, बिल्कुल बराबर से गिरेगा ना तो फिर बहुत बढ़िया से एकदम इस तरह से बन जाएगा। तो अब हम इसको ढक देंगे, मतलब इसको बढ़िया से कवर कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर क्लिंग वर्प लिया है, इसको बढ़िया से इस तरह से ऊपर से हल्का हल्का सा ढक देंगे, मतलब इसको कवर कर देंगे। और उसके बाद हम लेंगे सिल्वर फाइल पेपर और ऊपर से इसको बहुत अच्छे से कवर कर देंगे, बिल्कुल अच्छे से हम इसको पैक कर देंगे। और इसको हम ओवरनाइट के लिए फ्रीजर में रख देंगे, अच्छे से कवर कर देना है। तो मैंने पूरे रात इसको रखा था और अगर आप मतलब दिन में रख रहे हैं तो आप छः से सात घंटे, सात से आठ घंटे ज़रूर रखें, सेट होने में इसको टाइम लगता है। तो ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया से हमारी जो आइसक्रीम है बहुत बढ़िया से सेट हो चुकी है। तब हम क्लिंग रैप हटा देंगे और इसको हल्का सा गुनगुना पानी में इस तरह से रखेंगे ताकि ये आसानी से निकल जाए। तो मैंने इसको थोड़ी देर के लिए पानी में रखा था तो इसे निकलने में थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी। आप इसको थोड़ी देर मतलब 20 से 30 सेकेंड ज़रूर पानी में रखें ताकि ये बढ़िया से निकल जाए। और इसको हम कट करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों कितनी स्मूथ स्मूथ कट रही है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है दोस्तों। और खाने में बिल्कुल एकदम मावे जैसा इसका टेस्ट था, बहुत ही ज़्यादा एकदम अच्छी लग रही थी दोस्तों, बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनती है। और बनाने का जो मतलब तरीका है बहुत ही आसान है, ऐसा नहीं कि कोई बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत लगती है और बहुत ही कम चीज़ों से बनकर ये तैयार भी हो जाती है दोस्तों। और ये देखिए इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल स्मूथ एकदम क्रीमी आइसक्रीम बनकर तैयार हुई है दोस्तों। तो इसी तरह से आप भी बनाएं, आप भी इंजॉय करें। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सपोर्ट करें। अगर सब्सक्राइब कर लेते हैं तो इसी तरह की बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँगी। तो प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय दोस्तों।